मानहानी मामली वे दो साल की सजा सुनाय जाने के बाद शुकरवार को कॉंग्रेस सांसद राहूल गांधी की लोग सभा सद्यसता रद्ध कर दी गई है। प्रियंका ने लिखा कि लूट पर सवाल उठाया तो बौकला गए है। प्रियंका गांधी ने कहा प्रधान मंत्री मोधी जी आपके चमचो ने एक शहीद प्रधान मंत्री के बेटे को देश द्रोही मीर जाफर कहा। आपके एक मुखे मंत्री ने सवाल उठाया कि राहूल पिता कौन है? कश्मीरी पंडितों के रिवाज निभाते हुए एक बेटा पिता की मृत्यू के बाद पगली पहनता है, अपने परिवार की परंपरा कायम रखता है। पिता की महान जनता से बड़ा हो गया है? कि उसके लूट पर सवाल उठा तो आप बॉखला गए? आप मेरे परिवार को परिवारवादी कहते हैं? जान लीजिए! इस परिवार ने भारत के लोगतंत्र को अपने खून से सीचा, जिसे आप खत्म करने में लगे हैं। आप जैसे कायर सत्ता लोभी ताना शाहा के सामने कभी नहीं जुका और कभी नहीं जुकेगा। आप कुछ भी कर लीजिए। बतादे कि मानहानी मामले में केरल की वाइनाट संसदिय सीट का प्रतिनिधित्व कर रहे राहूल गांधी को शुकरवार को लोगसभा की सदस्यता के लिए अयोग इठराया गया। लोगसभा चुनाव के दौरान राची के मुराबादी मैदान में रैली को संबोधित करते हुए राहूल गांधी ने कहा था कि सभी मोधी नाम वाले चोर होते हैं। कि सकते हैं।